मैं आपको कुछ ऐसे टॉपिक्स बता देती हूँ जो क्लास 12th से आपके कनेक्टेड रहेंगे, प्लस आपका बेस भी क्लियर कर देंगे। हेलो बच्चों, तो आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि क्लास 11 का सिलेबस बहुत बड़ा है, टाइम बहुत कम है, तो इतना सिलेबस हम नहीं कर पाएंगे। लेकिन हम ऐसा क्या करें और वो कौन-कौन से टॉपिक पढ़ ले कि जिसे पढ़ने से हमें क्लास 12th में दिक्कत नहीं हो। तो उसी दुविधा को दूर करने के लिए मैं आपको बता देती हूँ कुछ ऐसे क्लास 11th के टॉपिक जिससे आपका बेस भी क्लियर हो जाएगा और आपको क्लास 12th में दिक्कत भी नहीं आएगी। तो हमें क्या करना है, कुछ ऐसे टॉपिक जो हमें पढ़ने ही है और वो क्लास 12th से कनेक्टेड रहेंगे, क्योंकि आपके पास समय कम है, आप पूरे के पूरे क्लास 11th के 22 CHAPTERS नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो उसी की दुविधा को, उसी कंफ्यूजन को हम दूर कर देते हैं। मैं आपको कुछ ऐसे टॉपिक्स बता देती हूँ जो क्लास 12th से आपके कनेक्टेड रहेंगे, प्लस आपका बेस भी क्लियर कर देंगे। चलिए, तो यहाँ पे ये 22 Chapter हैं, इनमें से देखिए आपको एक तो जीव जगत मेरे हिसाब से आपको एक बार पूरा पढ़ना चाहिए। उसके बाद आप आ जाएंगे पुष्पीय कारिकी की, जो कि आपका Chapter नंबर फिफ्थ है। हो सकता है आपकी, अ, सिलेबस के हिसाब से Chapter ऊपर नीचे हो, आप Chapter नाम ध्यान, ध्यान रखिए। आपको एक लिविंग, अ, वर्ड याद रखना है। एक पुष्पीय पादपों की जो आकारिकी है, मॉर्फोलॉजी, वो Chapter आपको मेरे हिसाब से पूरा पढ़ना चाहिए। उसके बाद आपको ये वाला Chapter जो कि Chapter नंबर सेवन है, उसको एक बार जरूर देख लेना चाहिए। साथ में कोशिका वाला Chapter, क्योंकि 12th में ये काम आएगा। और उसके बाद आपको कोशिका चक्र और विभाजन वाला Chapter जो मुझे लगता है कि आपको क्या करना चाहिए, देखना चाहिए। उसके बाद इनमें से कुछ अगर जो Chapter है जो बचते हैं तो वो है एक तो आपका खनिज तत्व वाला, ये बहुत Important Chapter है और आपको आगे काम आएगा। और अगर आपके पास इसके बाद भी कुछ टाइम है तो मैं इसको थोड़ा कम इंपॉर्टेंट मानती हूँ इनसे, क्योंकि ये 12th में वैसे तो कनेक्टेड नहीं रहेगा, लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा आपको इसको पढ़ना चाहिए, आगे के लिए भी ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये कुछ चार पांच Chapter है जो आपको पढ़ने ही है ताकि आपको क्लास 12th के अंदर दिक्कत ना आए। अब ये कनेक्टेड किससे रहेंगे क्लास 12th में, ये भी देख लेते हैं, क्योंकि अभी आप इतने क्लास 12th से अवेयर नहीं है तो मैंने सारे CHAPTERS यहाँ नहीं लिए। टोटल 16 Chapter है हमारे क्लास 12th में, और वो जो टॉपिक्स हैं ये वाले, ये ऐसे किसी Chapter से पूरे कनेक्टेड नहीं है, लेकिन इनका कुछ कुछ पोर्शन आपको क्लास 12th के इन CHAPTERS के अंदर मिलेगा। जैसे कि ये जो पहला Chapter रहेगा वो आपको 11th से कनेक्ट करके रखेगा, उसके लिए आपको 11th के कुछ टॉपिक्स क्लियर होने चाहिए।
Chapter नंबर टू इसी तरह से जो है कनेक्टेड रहेगा। चैप्टर नंबर थ्री मानव जनन भी 11 से कनेक्टेड रहेगा। उसी तरह चैप्टर फिफ्थ, चैप्टर सिक्स जो कि वंशागति के आणविक आधार हैं वो कनेक्टेड रहेगा, और उसके बाद चैप्टर नंबर सेवन। अगर ये चैप्टर आपको क्लास 12th में जो कि पढ़ने ही है बोर्ड के हिसाब से, तो आपको 11th के वो पहले वाले जो टॉपिक है, यानी कि कुछ ये वाले टॉपिक, वो बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। तो यही आपके कंफ्यूजन का, आपके टाइम सेविंग का एक सॉल्यूशन है। इसे देखिए और इस हिसाब से अपनी स्टडी को कीजिए।